तो दोस्तों, आज तारीख हो चली है 9 जनवरी 2024 की, साथ ही में दिन हो चुका है मंगलवार का और अभी अभी 2000 रुपए के नोटों को लेकर बड़ा अपडेट आ रहा है। आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की ओर से 2000 रुपए के नोटों को लेकर नया बयान दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको 2000 रुपए के नोटों को लेकर जो महत्वपूर्ण खबर आई है उसके बारे में बताएंगे। इसके अलावा किसानों को लेकर सरकार की ओर से एक बड़ी खबर आई है। जानकारी के मुताबिक 10 करोड़ से ज्यादा किसानों को मोदी सरकार जल्द ही एक बड़ी खुशखबरी दे सकती है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में भी बताएंगे। इसके अलावा सीएए कानून को लेकर भी एक बड़ा अपडेट है। कुल मिलाकर इस वीडियो में हम आपको 10 बड़ी खबरें बताने जा रहे हैं, साथ ही में छोटी मोटी कई खबरें। तो वीडियो को बिना भगाए ध्यान से आखिर तक देखें, क्योंकि इनमें से कई खबरें सीधे देश के नागरिकों की जिंदगी पर असर डालेगी। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। बाकी अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल Sab Kuchh Sikho Jano को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल का आइकन दबाकर ऑल को सिलेक्ट करना ना भूलें। अगर आप चाहते हैं आने वाले दिनों में आपको महत्वपूर्ण और जरूरत की खबरें आसान भाषा में फटाफट से मिलती रहे। तो देखिए आज के इस वीडियो की पहली बड़ी खबर। अमेरिका की प्राइवेट कंपनी ने चांद पर भेजा स्पेसक्राफ्ट। आने वाले 23 फरवरी को चंद्रयान 3 की तरह सॉफ्ट लैंडिंग करने का है इसका लक्ष्य। इक्यावन साल बाद कोई अमेरिकी स्पेसक्राफ्ट चांद पे उतरने वाला है। जी हां, भारत के चंद्रयान 3 की कामयाबी के बाद अमेरिका की private company United Launch Alliance ने बीते सोमवार को moon mission Peregrine 1 launch किया है। इसे भारतीय समय अनुसार दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट पर लॉन्च किया गया। अमेरिका का ये मिशन 23 फरवरी को चांद पर लैंड करेगा। बताया गया है अगर ये स्पेसक्राफ्ट सही सलामत चांद पे उतर जाता है, सॉफ्ट लैंडिंग कर लेता है, तो बीते इक्यावन साल में पहली बार कोई अमेरिकी एयरक्राफ्ट चांद की जमीन पर उतरेगा। इससे पहले 1972 में अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के अपोलो 17 मिशन ने वहां पे सॉफ्ट लैंडिंग की थी। देखिए अगली खबर, बिल्किस बानो गैंगरेप केस को लेकर आई बड़ी खबर। सभी 11 दोषी दोबारा जेल जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर बिल्किस बानो बोली, सीने से बोझ उतरा, आज मेरा नया साल शुरू हुआ। जी हां, गुजरात में 2002 के दंगों के दौरान बिल्किस बानो गैंगरेप के 11 दोषियों को समय से पहले जेल से रिहा करने के राज्य सरकार के फैसले को, यानी कि गुजरात सरकार के फैसले को बीते सोमवार को सुप्रीम कोर्ट ने पूरी तरह से रद्द कर दिया। फैसले के बाद बिल्किस के घर पर पटाखे फोड़े गए। बिल्किस बानो ने सुप्रीम कोर्ट का शुक्रिया अदा किया। बिल्किस बानो ने कहा, असल में आज मेरे लिए नया साल शुरू हुआ है, मेरी आंखें राहत के आंसुओं से भीग गई हैं। दोस्तों, इन शॉर्ट में आपको बता दें कि बिल्किस बानो का सन 2002 में दंगों के दौरान रेप हुआ था। इसके अलावा बिल्किस बानो के हाथ पैर वगैरह भी तोड़ दिए गए थे। इसके अलावा बिल्किस बानो के कई परिवार के लोगों को मार दिया गया था। बाद में 2008 में आरोपियों को पकड़ लिया गया, इनका आरोप सिद्ध हो गया तो 2008 में 11 दोषियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई। लेकिन अभी से लगभग 2 साल पहले गुजरात सरकार ने 15 अगस्त को अमृत महोत्सव के तौर पर इन सभी 11 दोषियों को रिहा कर दिया। जाहिर बात है गुजरात सरकार का यह फैसला गलत था। इसी की वजह से अब सुप्रीम कोर्ट ने गुजरात सरकार के फैसले को रद्द कर दिया है और जो भी 11 दोषी बीते डेढ़ दो साल से बाहर हैं, अब उन सभी को दोबारा जेल जाना पड़ेगा, क्योंकि इनको कोर्ट ने गैंगरेप के मामले में उम्र कैद की सजा सुनाई है। बाकी दोस्तों, आप इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि देश के सबसे बड़े कोर्ट सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला सही किया या गलत किया। आप अपना जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मेरे हिसाब से ये फैसला बिल्कुल सही है। आप अपनी राय बताएं। देखिए अगली खबर, कहीं आपके पास आने वाला पाँच सौ रूपए का नोट नकली तो नहीं है? रहिए सावधान, क्योंकि अभी इस समय बड़ी तादाद में पाँच सौ रूपए के नकली नोटों को बाजार में खपाया जा रहा है। ऐसे नोट रोजाना पकड़ में आ रहे हैं। जी हाँ, नकली करेंसी के साथ अभी हाल ही में तीन युवकों को पकड़ा गया था। दो चार दिन पहले हमने आपको ये खबर दी थी कि दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने 50 लाख रुपए के नकली नोट बरामद किए थे और ये सभी 50 लाख रुपए 500 रुपए के नोटों में थे। फिलहाल जो ताजा खबर आई है उसमें ये बताया गया है कि अभी इस समय यूपी के कई जिलों में, इसके अलावा देश के कई और हिस्सों में पाँच सौ रुपए के नकली नोटों को खपाया जा रहा है, मार्केट में फैलाया जा रहा है। हर रोज ऐसे नोट पकड़ में आ रहे हैं, तो आप सावधान रहें, ऐसा ना हो कि आने वाला अगला नोट नकली हो जो आपके पास आए। देखिए अगली खबर के कारगिल में पहली बार C thirteen zero J plane की नाइट लैंडिंग हुई। एयरफोर्स ने कहा इसकी वजह से अब रात में निगरानी और हमला आसानी से कर सकेंगे, यानी कि देश की सैन्य ताकत बढ़ी है। बात यह है कि इंडियन एयरफोर्स ने लद्दाख के कारगिल में पहली बार C thirteen zero J super Hercules विमान की नाइट लैंडिंग कराई है। एयरफोर्स ने इसका वीडियो जारी करते हुए कहा है कि इस विमान को कारगिल में उतारकर इतिहास रचा गया है। अब रात के अंधेरे में भी निगरानी और दुश्मनों पर हमला किया जा सकता है। दोस्तों आपको बता दें कारगिल में लैंडिंग इसलिए मुश्किल है क्योंकि कारगिल की जो हवाई पट्टी है, जो उतरने वाला रनवे है, वो समुद्र की तल से 8800 फीट की ऊंचाई पर है। यहाँ पे लैंडिंग काफी मुश्किल है। रात के अंधेरे में लैंडिंग करना और भी चुनौतियों भरा होता है क्योंकि इस दौरान पहाड़ों से बचना होता है। यहाँ पे कोई रोशनी नहीं होती, केवल नेविगेशन के जरिए यानी कि आपको स्क्रीन पर जो रास्ता दिख रहा है उसी के जरिए चलना पड़ता है। आपको सामने एक्चुअल में क्या है वो दिखाई नहीं देता है। तो इन सब के बावजूद इंडियन एयरफोर्स ने यहाँ पे रात के अंधेरे में विमान को उतार के दिखाया है, जो कि ऐसा पहली बार हुआ है। देखिए अगली खबर के बिहार के दरभंगा में पुलिस वालों को जिंदा जलाने की कोशिश हुई, असामाजिक तत्वों ने थाने में लगाई आग, कैमरे में कैद हुई है सारी करतूत। जी हाँ, अभी हाल ही में बिहार के दरभंगा में एक बड़ा मामला सामने आया। दरभंगा जिले के मोरो थाने को कुछ असामाजिक तत्वों ने यानी कि कुछ घटिया लोगों ने बीते रविवार रात को आग लगा दी, यानी कि पुलिस वालों को थाने के अंदर ही जलाने की कोशिश की गई। हालांकि पहले ही आग को देख लिया गया और इस पे काबू पा लिया गया, वरना बड़ा हादसा होता। देखिए अगली खबर, शेख हसीना लगातार चौथी बार बांग्लादेश की प्रधानमंत्री बनेंगी। चुनाव में उनकी पार्टी अवामी लीग ने 300 में से 204 सीटें जीती हैं। जी हां, बांग्लादेश की मौजूदा पीएम शेख हसीना जो कि छिहत्तर साल की हैं, अब वो लगातार पांचवी बार प्रधानमंत्री बनेंगी। हालांकि ये उनका पांचवा टर्म होगा। अभी हाल ही में बीते रविवार को चुनाव हुए थे, इसमें उनकी पार्टी अवामी लीग ने संसद की 300 में से 204 सीटें जीत ली हैं। देखिए अगली खबर, भीड़ हुई तो 18 घंटे तक खुला रहेगा राम मंदिर। आइए बताएं अधिक जानकारी। जी हाँ, अयोध्या में 22 जनवरी को रामलला के विराजमान होने के बाद 23 जनवरी से कोई भी व्यक्ति अयोध्या के राम मंदिर में दर्शन के लिए जा सकता है। बताया गया कोई भी भक्त बिना दर्शन के वापस न लौटे, इसकी वजह से वहाँ का जो ट्रस्ट है वो इस पे विचार कर रहा है। बताया गया ज्यादा भीड़ होने पर रामलला का दरबार 15 से 18 घंटे तक खुला रह सकता है। इससे पहले बताया गया था कि ये दरबार 14 घंटे के लिए खुलेगा, लेकिन बताया गया है कि अगर भीड़ काफी ज्यादा हो जाएगी तो फिर ये 18 घंटे तक खुला रह सकता है। अब देखिए वो खबर जो 10 करोड़ किसानों को लेकर आई है कि 10 करोड़ से ज्यादा किसानों के लिए आई बड़ी खुशखबरी। मोदी सरकार जल्दी कर सकती है एक बड़ा ऐलान, खाते में छह हजार रूपए के बजाय आठ हजार रूपए आएंगे। जी हाँ, लोकसभा चुनाव से पहले केंद्र की मोदी सरकार दस करोड़ से ज्यादा किसानों को तोहफा देने के मूड में है। लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम की ओर से ये खबर साझा की गई है और बताया गया है कि सरकार की जो एक योजना है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, जिसके तहत हर साल तीन बार में चार चार महीने पर छह हजार रूपए दिए जाते हैं, दो दो हजार रूपए करके, तो छह हजार रूपए की कुल राशि को आठ हजार रूपए किया जा सकता है। यानी कि आने वाले दिनों में सरकार के इस फैसले के बाद हर साल किसानों को फ्री में, यानी कि जो गरीब किसान है उनको आठ हजार रूपए मिलेंगे छह हजार रूपए के बजाय। देखिए अगली खबर के कई घंटों की देरी से चल रही है दिल्ली पहुंचने वाली सत्तर से ज्यादा ट्रेनें, हजारों यात्री हैं परेशान। अब कोहरे की वजह से और ठंड की वजह से कौन सी सत्तर गाड़ियां काफी लेट चल रही हैं, उनकी जानकारी आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। गाड़ियों की लिस्ट काफी लंबी है, एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो काफी लंबा होगा। अब देखें वो खबर जो सीएए कानून को लेकर आई है, क्या लोकसभा चुनाव से पहले लागू हो सकेगा सीएए? इस बारे में आई है ताजा जानकारी। जी हाँ, अगर आप हमारे मुख्य समाचार रोजाना देखते होंगे तो शायद आपको पता होगा कि अभी हाल ही में ये खबर आई थी गृह मंत्रालय की ओर से, जिसमें ये बताया गया था कि जल्द ही सीएए लागू होने वाला है। लेकिन अभी जो जानकारी आई है उसमें ये बताया गया है कि सीएए लागू करने को लेकर अभी सरकार के सामने क्या चुनौतियां हैं। तो इस बारे में पूर्व आईएएस विजय शंकर पांडे कहते हैं कि वैसे तो ये बिल 2019 दिसंबर के महीने में पास हो गया था और इस कानून का एक ही मकसद था कि जो भी लोग इकतीस दिसंबर 2014 से पहले पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश से धर्म की वजह से परेशान होकर भारत आए हैं, उनमें मुस्लिमों को छोड़कर बाकियों को देश की नागरिकता दे दी जाए, वो भारतीय बन जाए। लेकिन 2019 में इसका विरोध हुआ था। विरोध के पीछे की वजह ये थी कि आखिर ये कानून धर्म के नाम पे क्यों लाया गया है। तो अभी इस समय 2024 में पूर्व आईएएस के मुताबिक सरकार के सामने सेम वही चुनौती है कि ये वाला जो कानून है उसमें एक धर्म वाला एंगल है और देश के संविधान के हिसाब से आप कोई भी फैसला या कोई भी कानून धर्म के आधार पर नहीं ले सकते, क्योंकि ये एक सेकुलर देश है। हालांकि सरकार के पास इसका तर्क मौजूद है। सरकार का कहना यह है कि हम असल में उन तीन पड़ोसी देशों के लोगों को नागरिकता दे रहे हैं जो उन देशों में अल्पसंख्यक हैं, उनकी आबादी वहाँ पे काफी कम है और तीनों ही देश इस्लामिक हैं, मुसलमानों के देश हैं। तो फिर वहाँ के मुसलमानों को भारत की नागरिकता क्यों मिलनी चाहिए? बल्कि नागरिकता तो उन लोगों को मिलनी चाहिए जो उन तीन देशों में पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान में धर्म की वजह से परेशान हैं, जैसे कि हिंदू, सिख, ईसाई, बौद्ध या जैन या पारसी वगैरह। तो इनमें से कोई भी व्यक्ति सीएए के लागू होने के बाद अप्लाई कर सकता है कि वो भारत का नागरिक बनना चाहता है और उसको नागरिकता दी जा सकती है। पूर्व आईएएस पांडे कहते हैं कि असल में देखा जाए तो ये कानून इस देश के लोगों से जुड़ा हुआ है ही नहीं, बल्कि ये कानून पूरी तरह से दूसरे देश के लोगों के लिए है। पर दोस्तों कुल मिलाकर बात यह है कि जल्दी आने वाले दिनों में सीएए लागू हो सकता है और जैसा कि पूर्व आईएएस पांडे जी ने आशंका जताई है कि इसका विरोध फिर से किया जा सकता है, 2019 की तरह फिर से प्रदर्शन वगैरह देखने को मिल सकते हैं। देखिए अगली खबर कि अग्निवीर भर्ती के नियमों में हुआ बदलाव, अब सिलेक्शन के लिए टाइपिंग का टेस्ट भी देना होगा। देखिए अगली खबर के ऐश्वर्या राय और अभिषेक बच्चन के तलाकों की अफवाहों पे लगी रोक। अभी हाल ही में अभिषेक की टीम को सपोर्ट करने के लिए ऐश्वर्या राय, बेटी आराध्या और अमिताभ बच्चन एक साथ पहुंचे, एक साथ तीनों ने एंजॉय किया। आइए अब देखें वो खबर जो दो हजार रूपए के नोटों को लेकर आई है। पर दोस्तों इसके बारे में बताने से पहले आपके लिए एक छोटा सा माइंड क्वेश्चन, जिसका जवाब आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके देना है। आपको बताना है पूरी दुनिया में कुल कितने महासागर हैं। आपके ऑप्शन है छह, नौ, पाँच या चार। वहीं आपको बताना है पूरी दुनिया में कुल कितने महाद्वीप हैं, नौ, सात, आठ या छह। दो हजार रुपए के नोटों को लेकर आरबीआई की ओर से आया बड़ा अपडेट। आइए बताएं अधिक जानकारी। जी हाँ, अगर आपने अभी तक दो हजार रुपए के नोटों को नहीं बदलवाया है तो ये खबर आपके लिए बेहद ही जरूरी है। यानी कि ये खबर उन लोगों के लिए खास करके बेहद जरूरी है जिन लोगों के पास अभी दो हजार रुपए का नोट है और बदलने का समय निकल चुका है। तो अभी हाल ही में आरबीआई ने कहा है कि चलन से वापस लिए जा चुके दो हजार रुपए के नोट अब पोस्ट ऑफिस की मदद से भी बदलवाए जा सकते हैं। रिजर्व बैंक ने अपनी वेबसाइट पर एफएक्यू में इसका जवाब दिया है। कुल मिलाकर आसान शब्दों में कहें तो अगर किसी के पास दो हजार रुपए के नोट अभी भी हैं तो वो आरबीआई की वेबसाइट से ऑनलाइन फॉर्म डाउनलोड करके उसको भर के एक बार में दो हजार रुपए के बीस हजार रुपए के नोटों को आरबीआई के जो उन्नीस ऑफिस हैं उनमें से किसी एक को पोस्ट ऑफिस के जरिए भेज सकता है। जो दो हजार रुपए के नोटों को आप पोस्ट ऑफिस के जरिए आरबीआई के ऑफिस भेजेंगे तो उसके बदले में आपको सीधे खाते में पैसे दे दिए जाएंगे और आपके नोट इस तरह से आसानी से बदल जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आपको आरबीआई के एफएक्यू वाले पेज पे जाना है। तो दो हजार रुपए के नोटों को लेकर या कह लें उसके बदलने को लेकर ये बड़ी खबर है।
तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफ़ी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.